Hello friends, welcome back to my YouTube channel Jyoti making. तो आज मैं आप सभी को ये सुंदर सा डिजाइन बताने वाली हूँ। इस डिजाइन को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। गर्ल का sweater हो या बॉय sweater हो या जेंट्स का sweater हो, आप इसी ऑल प्रोजेक्ट में इस डिजाइनिंग को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सुंदर सा डिजाइन मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। दोस्तों, प्रतिदिन रेगुलर आप नए नए और latest sweater का डिजाइन देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे मैं प्रतिदिन रेगुलर नए नए और latest sweater का डिजाइन डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं ये सुंदर सा डिजाइन बनाना। दोस्तों, यहाँ मैं एक सिलाई पर कुछ फंदे डाल दी हूँ और इसमें मैं बॉर्डर की तरह बना ली हूँ। उसके बाद मैं ये डिजाइनिंग अप्लाई कर दी हूँ। आप जिस भी प्रोजेक्ट में इस डिजाइनिंग को डालना चाहते हैं उसमें बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर के बाद ये डिजाइनिंग अप्लाई कीजिए। क्या करना है, यहाँ फर्स्ट फंदे को स्लिप करना है और टोटल फंदे को सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो ये सीधी साइड से है दोस्तों, तो ये सीधी साइड से मैं टोटल फंदे को सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं फर्स्ट सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ और सेकेंड सिलाई उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। तो फर्स्ट फंदे को स्लिप करना है और दो फंदे उल्टा बनाना है, एक और ये दो हो चुका। अब क्या करना है, ये धागे जो है इसे ऐसे करके एक बार इस पर लपेट देना है। फिर दो फंदे उल्टे बनाने हैं और फिर ये धागा को लपेट देना है। बस इसी तरीके से पूरी रो बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। दो फंदा उल्टा, एक बार ऐसे करके धागा लपेटना है, फिर दो फंदा उल्टा और एक बार ऐसे करके धागा लपेटना है। दोस्तों, ये सेकेंड रो उल्टी साइड से है, तो ये डिजाइनिंग जो है चार सिलाइयों का डिजाइनिंग है। ये मैं दूसरी सिलाई में हूँ उल्टी साइड से, तो मैं ये पूरी रो इसी तरीके से बनाते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं थर्ड सिलाई सीधी साइड से आ चुकी हूँ। तो ये साइड वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है और धागा को आगे करना है, एक फंदा उल्टा बनाना है, धागा पीछे और एक फंदे को यहाँ स्लिप कर लेना है। और ये देखिए, ये लपेटा हुआ फंदा है, इसे ऐसे ही निकाल लेना है। फिर धागा को आगे, एक फंदा उल्टा धागा पीछे, इस फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। और ये देखिए ये लपेटा हुआ फंदा है, ये अलग ही लग रहा है देखने में, आपको ऐसे ही पता चल जाएगा। इसे ऐसे ही निकाल लेना है। फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करना है और लपेटा हुआ फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है। फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करना है और ये लपेटा हुआ फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है। फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदे को सीधा और ये लपेटा हुआ फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है। तो पूरी रो मैं इसी तरीके से बनाते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये तीन सिलाई तो यहाँ कंप्लीट हो चुकी है और ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। तो अब मैं चौथी सिलाई उल्टी साइड से हूँ। तो अब फर्स्ट फंदे को आप स्लिप भी कर सकते हैं, नहीं तो उल्टा भी बना सकते हैं। मैं स्लिप कर ली हूँ, ये स्लिप वाले फंदे को मैं उल्टा बना ली हूँ और ये फंदा है इसे भी उल्टा ही बनाना है। ये दो तरह से मैं सीधी साइड से बनाई थी, तो ये दोनों फंदे को ये चौथी सिलाई उल्टी साइड से उल्टा ही बनाना है। ये टोटल फंदे को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये मैं चौथी सिलाई उल्टी साइड से टोटल फंदे को इसी तरीके से उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ। दोस्तों ये डिज़ाइन बनने के बाद आपको बहुत ही सुंदर सा लगेगा। जब कुछ बनाइएगा तो आपको बहुत ही सुंदर ये डिज़ाइन दिखने में लगेगा और बनाने में भी बहुत ही इजी है। आप इसे झटपट से बना भी सकते हो और दिखने में भी काफ़ी ही सुंदर लगता है। ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। ये मैं पूरी रो चौथी सिलाई ये बना के कंप्लीट कर चुकी हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक डिज़ाइन यहाँ बन के कंप्लीट हुआ है। ये ऊन की लाइटिंग की वजह से उतनी अच्छी तरह से ये दिख नहीं रहा है और कोई दिखाई नहीं दे रहा है। ये ओनली चार ही सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। तो इसी चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। सीधी साइड से टोटल फंदे को सीधा बनाना है फर्स्ट सिलाई में, और सेकेंड सिलाई में फर्स्ट फंदे को स्लिप करके दो फंदे उल्टा और एक बार लपेटना है। तो ये तीन फंदे को ही रिपीट करना है पूरी सिलाई में सेकेंड रो में। फिर थर्ड सिलाई में जैसे मैं यहाँ बताई हूँ, एक फंदा उल्टा, एक फंदे को धागा पीछे करके स्लिप करना है और लपेटा हुआ फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है। तो थर्ड सिलाई ऐसे ही करना है और फोर्थ सिलाई उल्टी साइड से क्या करना है, टोटल फंदे को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। दोस्तों इसी चार सिलाइयों को जैसे मैं बताई हूँ उसी चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। कुछ रिपीट करने के बाद आपको ये डिज़ाइन इस तरीके से नज़र आएगा। ये कितना सुंदर सा ये डिज़ाइन दिखने में लग रहा है। दोस्तों यदि आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आया हो और मेरे ये बताने का तरीका यदि आप सभी को पसंद आया हो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और यदि नए कोई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे मैं प्रतिदिन रेगुलर नए नए latest sweater का डिजाइन डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट डिजाइन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye.